आज मैं आपको दो तरह से bhel puri कैसे बनाते हैं बताऊंगी। इस वाली bhel puri को हमने papad से बनाया है, या फिर आप आलू की चिप्स भी ले सकते हैं। इसे हमने सादा मुरमुरा से बनाया है। इसे हमने मुरमुरा नमकीन से बनाया है। मुरमुरा नमकीन कैसे बनाते हैं उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर की है। तो हम पहले मुरमुरा नमकीन से bhel puri बनाएंगे। तो कटा हुआ टमाटर, खीरा, प्याज, हरा धनिया, चाट मसाला, नमक अच्छी तरह से मिक्स कर दें। अब इसे एक कप मुरमुरा नमकीन में डाल दें। इमली की चटनी, ग्रीन चटनी और अच्छी तरह से मिक्स कर दें। इसे हमने मुरमुरा नमकीन से बनाया है, इसलिए इसमें हमने हरी मिर्च और लाल मिर्च का उपयोग नहीं किया है। ऊपर से हरा धनिया, प्याज और सेव डालकर सर्व करें। मुरमुरा नमकीन से bhel puri बनकर तैयार है। इस वाली bhel puri को हमने papad के साथ बनाया है। इसके लिए हमने सादा मुरमुरा एक कप, हम इसमें अंकुरित अनाज का उपयोग कर रहे हैं, इसलिए हमने इसमें अंकुरित मूंग डाला है, कटा हुआ प्याज, कटा हुआ टमाटर, हरा धनिया कटा हुआ, चाट मसाला और नमक। अब इसमें हरी चटनी और इमली की चटनी डाल दें। आप चाहें तो टमाटर की चटनी का उपयोग भी कर सकते हैं और फिर अच्छी तरह से मिक्स कर दें। थोड़ी सी सेव डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर दें। तले हुए papad, इसे हमें बाउल में इस तरह से जमाना है। ऊपर से टमाटर, हरा धनिया, प्याज, इमली की चटनी डालकर सर्व करें। तो papad वाली bhel puri बनकर तैयार है।